बच्चों को मेरा नमस्कार। mk education channel में आपका स्वागत है। आइए बच्चों, एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका कक्षा छठवीं की विषय हिंदी पे हम कार्य करते हैं। इसके पूर्व में हम पहले भी आगे पहले के पाठों का अध्ययन कर चुके हैं। आज हम आज एक महत्वपूर्ण पाठ, हम पाठ 13 बसंत पे कार्य करेंगे। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रहेगा। अति लघु उत्तरीय प्रश्न का पहला प्रश्न देखते हैं। कहाँ ठहर जाऊँ मैं कविता में यह कथन कौन कह रहा है? तो यह कथन बसंत कह रहा है। प्रश्न नंबर दूसरा है, कविता में बसंत ने जंगल को क्या कहा है? कविता में बसंत ने जंगल को जीवन, आंगन और घर कहा है। प्रश्न नंबर तीसरा है, बसंत क्यों दुखी था? उत्तर है, वनों के कट जाने के कारण बसंत दुखी है। लघुत्तरीय प्रश्न का चौथा प्रश्न है, विशेषण शब्द का प्रयोग करते हुए दो वाक्य बनाइए, विशेषण शब्दों को रेखांकित भी कीजिए। अमन बहुत मूर्ख लड़का है और राम बहुत बुद्धिमान लड़का है। तो यहाँ पे मूर्ख और बुद्धिमान विशेषण शब्द कहलाएंगे। प्रश्न नंबर पांचवा है, बसंत ऋतु के आगमन पर प्रकृति में क्या-क्या होता है? तो बसंत ऋतु के आने पर सर्दी कम हो जाती है, मौसम सुहावना हो जाता है, पेड़ों में नए पत्ते आने लगते हैं, आम के पेड़ों में मोरें आ गई हैं और सरसों के फूलों से भरे पीले फूल पीले दिखाई देते हैं। बच्चों, वीडियो अगर स्पीड में लग रही है तो इसके रोककर या पुश करके आप इनके प्रश्नोत्तरों को एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका में लिख सकते हैं। पेज नंबर 30 कंप्लीट होता है, 31 पे कार्य करते हैं। अनुप्रास अलंकार के दो उदाहरण लिखिए। तो कूके लगी कोयल कंदमन पर बैठी फेरी, और दूसरा है तरिन तनुज तट तमाल तरुवर बहु छाए। दीर्घोत्तरीय प्रश्न देखते हैं सातवें नंबर का, निम्नलिखित प्रश्नों की पंक्तियों का भावार्थ अपने शब्दों में लिखिए। दुखी है मेरा मन कुछ तो दुख बांटो, जंगल ही जीवन है जंगल को मत काटो, मेरे आंगन मेरे घर गगन को फिर से बसाओगे, बंजर इस धरती पर हरियाली लाओगे। इस कविता का भावार्थ देखते हैं। बसंत कहता है कि मेरे मन के अंदर व्याप्त दुख को हे मनुष्य आप सभी बांट लीजिए। ये है लिखा है, है नहीं है, हाँ में है की मात्रा है कर लीजिए। यह मेरा दुख तभी जा सकेगा जब आप जंगलों को नहीं काटोगे। जंगलों की वृद्धि कीजिए, जंगल हैं तो जीवन सुरक्षित है। पेड़ पौधे लगाकर मेरे घर आंगन को हरियाली से संपन्न कर दीजिए। यह हरियाली ही मेरा निवास है, घर है। यह धरती जिसे पेड़ पौधे को काट कर बंजर बना दिया है उसे हरियाली से संपन्न बनाइए। बसंत का आगमन तो तभी हो सकेगा जब वृक्षों का रोपण किया जाएगा। तो यहाँ पे हमने दीर्घोत्तरीय प्रश्न का सातवां प्रश्न देखा। अब हम मूल्यांकन वर्कशीट नंबर 10 पे कार्य करते हैं। अति लघुत्तरीय प्रश्न दिया गया है। बच्चों, आपको अन्य विषय की भी अगर एटग्रेड संबंधी सॉल्यूशन वीडियो की आवश्यकता होगी, हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, गणित, सामाजिक विज्ञान और विज्ञान की, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कक्षा 6 से कक्षा 8 तक समस्त पाठों का हल आपको मिल जाएगा। आ, आप वहाँ पे प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पे अपने कठिनाई वाले स्तर को आप देख सकते हैं। मूल्यांकन नंबर दस का आठवां प्रश्न है, बंजर इस धरती पर पंक्ति में रेखांकित शब्द का अर्थ बताते हुए वाक्य बनाइए। तो बंजर का अर्थ होता है वीरान। वाक्य में प्रयोग करते हैं, मरुस्थल की बंजर भूमि में कुछ नहीं उठता है या उगता है, दोनों चीज़ लिख सकते हैं। अब देखते हैं लघुत्तरीय प्रश्न है, बसंत ऋतु के मोहक रूप को पुनः प्राप्त करने के लिए आप क्या क्या करेंगे? तो उत्तर है, हम वनों की रक्षा करेंगे और पेड़ पौधों को नहीं काटेंगे और हमारे क्रियाकलाप के माध्यम से प्राकृतिक संपदा को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। प्रश्न नंबर दसवां है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, निम्नलिखित पंक्तियों का भावार्थ अपने शब्दों में लिखो। आइए एक बार हम इसे पढ़ते हैं। बसंत तुम आते थे, हरियाली लाते थे, चंपा चमेली रंग गेंदा भी फूले थे, अमुआ की डाली पर डाले फिर झूले थे, बहती थी मस्त पवन झूम उठे पागल मन, मोर भी नाचा था वन में मयूर संग, स्वागत में गीत कोई कोयल भी गाती थी, पत्तों की झुरमुट से कुहू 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 धुन आती थी। अब हम इस कविता का अर्थ जानते हैं। कवि कहता है कि हे बसंत, जब तुम आते हो तब अपने साथ हरियाली लाते हो। बसंत ऋतु में चंपा चमेली गेंदा के फूल खिल रहे थे, आम के वृक्षों पर मोरें आ गई हैं, भीनी गंध के मध्य झूले डाल दिए गए हैं, मतवाली हवा बहने लगी थी, उससे पागल हुआ मन भी झूम उठता था, वन में मोर भी मयूरी मोरनी के साथ नाचा करते थे। तो बच्चों, यहाँ आज हमने समस्त पाठों का पाठ इस पाठ में समस्त प्रश्नों के उत्तरों को हल किया है। आशा है आपको यह वीडियो अवश्य पसंद आया होगा और आपने चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लिया होगा। आप यूट्यूब पे mk education को भी डायरेक्ट सर्च कर सकते हैं। वहाँ पे अगर आपको ब्रिज कोर्स संबंधी चाहे एटग्रेड संबंधी किसी भी प्रकार के वीडियो की आवश्यकता होगी, समस्त विषयों का आपको प्लेलिस्ट यूट्यूब पर मिल जाएगा mk education में। हम फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए अध्याय के साथ। तब तक के लिए मेरा नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।